सब्सक्राइब किजिए नियागा नियुट्स को और बेल आइकोन को दबा कर दुनिया वरक्त की ताज़ा ख़वरे पाईए सबसे सब्सक्राइब किजिए नमस्कार दोस्तों आप क्रिकेट के फैन नहों तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करिये औस्टेलिया ओल दक्षन अफ्रीका के बीच तीसरे टेस्ट में कंगार्म खिलाडी कैमरन बेनकरॉप्ट ने गेंद पर पीले रंग की चीज से रगड़ी थी गेंद से छेड़ चाड करते हुए वे कैमरे में केड़ हो गए जिसकी फुटेज भी बाद में सामने आई थी औस्टेलिया आई क्रिकेट टीम शुरू से चीटर है साल 2015 में भी टीम ने धोखे बाजी की थी ICC World Cup Final मुकाबले में कंगारों ने उस दावरान भी बॉल्ट एमपरिंग जैसा की थी ये बाते हम अपनी ओर से नहीं कह रहे बल की ये दावा न्यूजिलेंड टीम के खिलाडी ड्रांट एलियोट ने क्या है उन्होंने इशारे इशारे में कहा है की ओ सकता है 2015 के World Cup Final में भी टीम ने कुछ है साही क्या हो आपको बता देख की Australia All दक्षन अफ्रीका के बीच तीसरे टेस्ट में कंगारों खिलाडी कैमरन बैनर क्रॉप्ट ने गेंद पर पीले रंग की चीज यानी सैंड पेपर से रगड़ी थी गेंद से छेड चाड करते हुए वे कैमरे में केद हो गए जिसकी फुटेज भी बाद में सामने आई थी बाद में बैनक्रोट टीम के कप्तान स्टीव स्मेटॉल बल्ले बाज डेविड वर्नर ने दुनिया के सामने टैमपरिंग की बात कबूली थी गलती मान लेने के बाद स्टीव की कप्तानी चली गई खेलाडियों पर प्रतिबंद लगा डॉरेन लेहमैन ने कोच के पद से इस्टीफा देद दिया यूँ समझे औस्टेलियाई क्रिकेट में इस घटना से भूचाल आ गया था इलियोट ने इसी घटना को ध्यान में रखते हुए बीते अनोभव का जिक्र किया है कीवी रेडियो शोहरा की ब्रेक फास्ट पर इलियोट बोले मुझसे पूछा गया था की वर्ल कब फाइनल में क्या हुआ था क्या उन्होंने ऐसा किया था हम अच्छी स्थिती में थे तीन विकेट पर एक सौपचास रन बना चुके थे मैंने कई ऐसे मेच खेले हैं जिन में गेंद अच्छा खासा स्विंग खाती है असल बात है कि बैट समयन में जिल स्टार्क जैसे खेलाडी की ओर नजर फिराते हैं जो देर से अच्छी बोलिंग नहीं करता हो सकता है कि तब वह खुद पर ध्यान दे रहे हो और गेंद के साथ छेड़ चार्ड करना चाह रहे हो उन्होंने आगे बताया हम ICC से इस बात पर बात करेंगे वर्ल कब की फुटेज देख कर आए की निम न लेंगा हमें पता है ऑस्टेलिया टीम ने वहां भी चीटिंग की लेकिन हम उस वक उन्हें पकर नहीं सके आप अपना विचार हमें कमेंट करके जरूर बताए दोस्त बेल को सब्सक्राइब करना भूले